नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि Same Sex Marriage ये मुद्दा क्या है। काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ विषय है ये, क्या बहुत सारे आज की डेट में देश में बहुत ज़्यादा गरमाए हुए विषय भी हैं, उन्हीं में से एक कह सकते हैं कि Same Sex Marriage है। और ये अभी हाल ही में इसकी पिटिशंस बहुत ज़्यादा Supreme Court में डाली जा चुकी है और Supreme Court के अंदर इसकी जो है वो सुनवाई चल भी रही है। और अभी हाल ही में जो बार काउंसिल है उन्होंने एक, एक तरीके से रिक्वेस्ट की Supreme Court से कि जो Same Sex Marriage का जो मुद्दा है वो कृपया करके आप पार्लियामेंट को दे दीजिए, वो पार्लियामेंट वहां पर उनको देख लेंगे, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सोचने विचारने वाला एक विषय हो गया। तो Supreme Court इसके ऊपर अपना निर्णय ना दे, ये एक रिक्वेस्ट की गई है बार काउंसिल के द्वारा। यहाँ पर हम बात करेंगे एक civil union vs Marriage, ये भी एक मुद्दा निकल कर आ रहा है। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे किस देश के अंदर Same Sex Marriage अलाउड है। सेम सेक्स का क्या मतलब होता है कि दो पुरुष आपस में शादी करना चाहते हैं, मेल मेल आपस में शादी करना चाहते हैं, या फीमेल फीमेल जो है वो आपस में शादी करना चाहती हैं, तो उनकी शादी को मान्यता दी जाए, इसके लिए याचिकाएं जो है वो Supreme Court में डाली गई हैं और यहाँ पर उन याचिकाओं पे सुनवाई चल रही है। और इन सुनवाई को लेकर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने अपना विरोध भी जताया है। जैसे आप यहाँ देखेंगे ना कि जो सेंटर है उन्होंने अपना विरोध जो है वो इसके ऊपर दर्ज किया है कि ये जो याचिकाएं जो Supreme Court में डाली गई हैं उनके ऊपर आप सुनवाई ना करें या फिर हम उसका विरोध करते हैं, ऐसा सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है। ये सब चीज़ें आपके सामने इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ये न्यूज़ निकल कर आती है। और जो भी कहेंगे Same Sex Marriage को सपोर्ट कर रहे हैं उनका क्या कहना है अपने तर्क में, यानी पक्ष में जो तर्क उन्होंने दिए हैं कि भाई हम इसलिए इसको सपोर्ट कर रहे हैं, Same Sex Marriage को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं, उनके जो तर्क हैं वो क्या निकल कर आए। और एट द सेम टाइम जो इसको नहीं चाहते कि भाई Same Sex Marriage नहीं होनी चाहिए, वो अपने पक्ष में क्या तर्क दे रहे हैं, यानी पक्ष और विपक्ष दोनों हम देखेंगे। भारत के अंदर आज की डेट में क्या कंडीशन है Same Sex Marriage को लेकर, ये भी हम जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर केंद्र सरकार ने तो अपना विरोध बता दिया कि भाई हम विरोध दर्ज करते हैं अपना, ये जो मांग जो चल रही है कानूनी मान्यता देने की, जो समलैंगिक विवाह यानी Same Sex Marriage को जो कानूनी मान्यता देने की मांग चल रही है, उनकी याचिकाओं पर सुनवाई चल रही है, उसका विरोध हम करते हैं, ऐसा केंद्र ने, केंद्र की तरफ से जवाब आया। अब केंद्र की इन आपत्तियों का जवाब देते हुए भारत के चीफ जस्टिस इंडिया है उन्होंने कहा, उन्होंने कुछ चीजों को स्पष्ट किया। उन्होंने कहा देखिए हम civil union तक ही इन धारणाओं को विकसित करने की कोशिश करेंगे। अब बात आती है civil union क्या होता है, और उन्होंने कहा कि जैसे विशेष विवाह अधिनियम 1954 इसके तहत ही कानूनी मान्यता मिलेगी। तो यहाँ पर CJI ने दो टर्म्स यूज कर ली, एक यूनियन एक यूनियन हो गया आपके सामने, civil union हो गया, सॉरी, एक civil union हो गया और एक हो गया आपके सामने Special Marriage Act. इन्होंने कहा कि इसके तहत जो है कानूनी मान्यता देने की कोशिश करेंगे या उन्हीं के तहत जो है Same Sex Marriage को कानूनी मान्यता मिल सकती है। ये सब चीज़ें निकल कर आती हैं। अब जानेंगे कि केंद्र ने ऐसा क्यों कहा कि क्यों वो विरोध कर रहे हैं, इन चीज़ों को भी जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं what is is civil union. देखिए, civil union यानी जिसको हिंदी में कहेंगे नागरिक संघ, एक कानूनी स्थिति है। जैसे कि दो शादी जोड़, आपने देखा होगा, एक महिला और एक पुरुष जब शादी करते हैं तो उनको कुछ अधिकार प्राप्त होते हैं, उनकी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। सेम चीज़ें जो हैं वो जब दो पुरुष या दो महिलाएं आपस में शादी करेंगी तो उनको भी एक तरीके से विवाहित जोड़ों को जो आज तक दी जा रही थी, जो भी अधिकार जिम्मेदारियां वो भी उनको दी जाएंगी। हालांकि एक नागरिक संघ एक विवाह जैसी स्थिति है और इसके साथ साथ जो भी रोजगार होगी, विरासत, संपत्ति, पैतृक अधिकार, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं। लेकिन बावजूद इसके कुछ अंतर जरूर है इनके अंदर। यानी कि civil union आप ऊपर ऊपर से देखेंगे अरे एक तरीके से शादी हो गई यहाँ पर, ये बिल्कुल वैसे ही हो गया जैसे मैरिज में होता है। तो इसमें मैरिज और civil union में फ़र्क क्या है, तो इसको हम देख लेते हैं। देखिए, civil union एक विवाह जैसी कानूनी स्वीकृति है। किसी भी धर्म के अंदर या कहेंगे धार्मिक संस्था में ये स्वीकृति नहीं दी हुई है कि Same Sex Marriage जो है वो वहाँ पर अलाउड है। ये आमतौर पर समान लैंगिक के दो व्यक्तियों को प्रदान की जाती है, कानून की तरफ से ये चीजें दी जाती हैं। वहीं अगर विवाह की बात करें तो विवाह जो है एक मान्यता प्राप्त एक धार्मिक संस्था है जहां पर दो व्यक्ति पुरुष और महिला को विवाह करने की अनुमति देती है। इस चीज को ध्यान रखना। सबसे बड़ा मुद्दा तो यही निकल कर आ रहा है कि भाई अगर आप दो सेम सेक्स हैं कि मेल मेल है वो शादी कर रहे हैं, तो वो काफ़ी सारे कह रहे हैं कि हम हिंदू रीति रिवाज के अकॉर्डिंग जो है वो शादी करना चाहेंगे, लेकिन इसके ऊपर काफ़ी सारी आपत्तियां जो है वो दर्ज कराई गई। तो यहाँ पर कहा गया कि इनके लिए एक civil union या फिर कहें कि Special Marriage Act के तहत जो है वो ये सब चीज़ें निपटी जाएंगी या उनके तहत जो है वहाँ पर उनको मान्यता दी जाएगी। देखिए, चूंकि समलैंगिक विवाह जो एक Same Sex Marriage होता है और एक जो मैरिज हम देखते हैं धार्मिक आधार पर परिभाषा के दायरे से बाहर होती है, मतलब जो आप देखते हैं कि धर्म के आधार पर हम देखें तो समलैंगिक विवाह वहां पर आते ही नहीं, उनके परिभाषा उनकी डेफिनेशन से ही वो बाहर के गए। इसलिए civil union एक ऐसा उपकरण, एक ऐसा टूल है जहां पर एक समान यानी मेल मेल जो विवाह करने का विकल्प चुन सकते हैं और उनको जो है वो कानूनी सुरक्षा प्रदान करने के लिए वहां पर वो बहुत सारी सुविधाएं उपलब्ध करवाई भी जाएंगी। ये हो गया आपके सामने civil union vs Marriage. कौन से देश के अंदर civil union जो है वो चलती है? अमेरिका हो गया। 2015 में संयुक्त राज्य अमेरिका के जो सर्वोच्च न्यायालय स्कॉटस ने ओबेगेरफल, देख लेना नाम मैंने सही से बोला, वर्सेस हॉजेस ने अपने एक ऐतिहासिक निर्णय दिया था जिसमें पूरे देश के अंदर यानी यूएसए के अंदर समलैंगिक विवाह को वैध यानी लीगल कर दिया गया था। 2015 से पहले क्या था, देखिए 2015 से पहले जो अधिकांश राज्य हैं, आपको पता है 50 राज्यों से बना हुआ है, तो वहां पर जो है वो अलग-अलग राज्यों में अपने यहाँ पर अलग-अलग कानून उन्होंने बना रखे, या कहें कि वहां पर civil union जो है वहां पर उन्होंने लागू कर रखी है, लेकिन 2015 में पूरे देश में ही कर दी गई थी। स्वीडन के अंदर 2009 से पहले क्या था, एलजीबीटी जो कपल है नागरिक संघ के लिए आवेदन कर सकते थे और गोद लेने के लिए अधिकार जैसे लाभों का लाभ भी ले सकते थे। स्वीडन ने 2009 में समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता प्रदान कर दी और इसी प्रकार ब्राजील, उरुग्वे, चिली जैसे देशों ने भी विवाह के कानूनी अधिकार को औपचारिक रूप से मान्यता देने के लिए जो भी सम, अ, सेम सेक्स कपल हैं यानी कि समलैंगिक जोड़े हैं उनको civil union में प्रवेश करने के अधिकार को मान्यता दे दी थी। तो ये हो गया आपके सामने संयुक्त राज्य America, Sweden, Brazil, Uruguay, Chile, बहुत सारे देश इसके अंदर आ गए। भारत में क्या स्थिति है समलैंगिक विवाह को लेकर? हालांकि देखिए Navtej Singh Johar versus Union of India के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने आईपीसी की जो धारा है तीन सौ सैंतीस के तहत समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया। पहले क्या होता था, ये अपराध होता था, अब यहाँ पर इसको अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया था, 2018 का मामला है। लेकिन भारत में समलैंगिक विवाह को कानूनी दर्जा मिलना अभी भी बाकी है। तब से सर्वोच्च न्यायालय के सामने काफी सारी जो याचिकाएं दायर की गई, न्यायालय, न्यायपालिका ने ऐसी याचिकाओं पर सुनवाई भी कर दी है तथा विशेष विवाह यानी Special Marriage Act 1954 के तहत civil union के दायरे की तलाश कर रही है कि वहां पर जो समलैंगिक विवाह है उनको मान्यता दी जा सके। देखिए 1954 का जो Special Marriage Act है वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि अगर आप दो अलग-अलग रिलीजन है, यानी कि अभी स्वरा भास्कर ने जैसे शादी की है वो Special Marriage Act के तहत की है, वरना क्या होता है, एक सपोज करिए एक, अ, मान लीजिए एक मेल है वो एक मुस्लिम लड़का है, एक फीमेल है वो एक हिंदू लड़की है। अब अगर ये इसे शादी करना चाहता है तो ये फीमेल का धर्म कन्वर्ट करेगा तभी ये जो है वो अपने जो कहेंगे कि धार्मिक तरह से विवाह कर पाएगा। जो भी वहाँ पर धर्म में दिया गया है, इस्लाम में जो दिया गया है, इस्लाम के अकॉर्डिंग वहाँ पर शादी की जाएगी। इस्लाम में ये बोला गया है कि कोई भी मुसलमान दूसरे धर्म से शादी नहीं कर सकता जब तक कि वो उसमें कन्वर्ट ना हो जाए। तो एक ये चीज़ होगी। तो यहाँ पर क्या होता था कि लड़की को अपना धर्म कन्वर्ट करना पड़ता था। अब धर्म कन्वर्ट ना करना पड़े, कानूनी मान्यता भी मिल जाए, वो तो धर्म देने वाला नहीं है, इस्लाम तो देने वाला नहीं है, यानी कि जो पर्सनल लॉ है वो तो कभी नहीं देगा इसकी मान्यता। तो इसके लिए 1954 Special Marriage Act चलता है, जिसमें क्या हुआ कि जो फीमेल है वो अगर शादी करना चाहती है किसी दूसरे धर्म में तो उसका धर्म कन्वर्ट ना हो, इसलिए उसको कानूनी मान्यता मिल जाएगी, वो Special Marriage Act के तहत ही दी जाती है। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आई। और इसी के तहत जो समलैंगिक विवाह को मान्यता देने की बात की जा रही है और उसमें civil union एक रास्ता खोजा जा रहा है।
खैर, अब बात करते हैं एलजीबीटीक्यू जो अधिकार है उनके ऊपर सर्वोच्च न्यायालय ने जो अब तक महत्वपूर्ण निर्णय दिए हैं उनकी एक बार हम नजर डाल लें। एक K S Puttaswamy versus Union of India 2017 के केस हुआ था, जिसमें प्राइवेसी जो है हमारे फंडामेंटल राइट के अंदर आई थी कि हमारा खुद का हमारा निजता का अधिकार है, हम क्या करते हैं वो हमारा अधिकार है। तो वहां पर यह बात बोली गई थी किसी भी व्यक्ति की जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है वो उसके खुद की प्राइवेट बात है, भाई वो उसे किसको पसंद करना चाहिए किसको नहीं करना चाहिए, वो तो खुद की उसकी इच्छा है ना, वो तो खुद का उसका अधिकार है। और ये जो फैसला दिया गया था, एक तरीके से समझिए जो आईपीसी की जो सेक्शन 377 है उसको असंवैधानिक घोषित करने का आधार बना था ये। और 2018 के अंदर Navtej Singh Johar versus Union of India में सर्वोच्च न्यायालय ने इस धारा को रद्द भी कर दिया था। इसके अलावा लता सिंह वर्सेस उत्तर प्रदेश राज्य हो गया, सफीन वर्सेस अशोकन हो गया, Shakti Vahini versus Union of India हो गया। बहुत सारे मामलों ने विभिन्न निर्णयों में यह माना कि जीवन साथी चुनने का जो अधिकार है वो आर्टिकल 21 के तहत एक मौलिक अधिकार आता है। आप अपनी इच्छा से अपना जीवन पार्टनर जो है वो चुन सकते हैं। इसके अलावा अब बात करते हैं समलैंगिक विवाह को वैध बनाने के संबंध में जो तर्क दिए जाते हैं, या अब बात आते हैं पक्ष में जो तर्क दे रहे हैं, पक्ष में यानी कि जो सपोर्ट करते हैं कि Same Sex Marriage होनी चाहिए, वो क्या कहते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि जेंडर एक व्यापक परिभाषा। सर्वोच्च न्यायालय के अकॉर्डिंग बात करें तो उन्होंने कहा कि जहां पुरुष और महिला की एक कोई पूर्ण अवधारणा नहीं है कि हम किसी को पुरुष ही बोल दें या किसी को महिला ही बोल दें, ऐसा सर्वोच्च न्यायालय कह रहा है। ये सिर्फ उनकी शारीरिक रचना से कहीं ज़्यादा अधिक जो है वो जटिल है, कॉम्प्लेक्स है, ये बात बोली गई है। परिवर्तन मौलिक नियम, यानी कि देखिए समाज समय के साथ साथ विकसित होता जा रहा है और जब समाज चेंज हो रहा है तो समाज में रहने वाले लोगों के लिए जो कानून है वो भी कानून जो है वो धीरे धीरे विकसित होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि कानून चेंज नहीं हो रहे और समाज जो है वो चेंज होता जा रहा है। भाई कानून जो है वो लोगों के लिए बने हैं, लोगों की सहूलियत के लिए बने हैं। तो जब अगर उस समाज में कुछ डेवलपमेंट होती है डेफिनेटली उस कानून में भी डेवलपमेंट होनी चाहिए, ये बात बोली गई। इसके अलावा कम कानून जटिलताएं, देखिए व्यक्तिगत कानूनों में संशोधन की आवश्यकता नहीं है। विशेष विवाह अधिनियम 1954 की व्यापक व्याख्या समलैंगिक विवाह को वैध बनाने हेतु पर्याप्त है। बोला कि आप पर्सनल लॉ में ना जाइए, आप बात कर लीजिए Special Marriage Act, उसके तहत जो इनको कानूनी मान्यता दे दीजिए, तो वहाँ ये होगी। समानता को कायम रखना, देखिए यानी अपहोल्डिंग इक्वालिटी, इक्वालिटी जो है वो बनाए रखना। जैसा हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बोला गया कि किसी के साथ भी धर्म, जाति, लिंग के आधार पर आप भेदभाव नहीं कर सकते। तो जहाँ पर यह बात बोले गए संविधान में, तो आप कैसे कर सकते हैं वहाँ पर इक्वालिटी में? तो यहाँ बोला गया कि समलैंगिक जोड़ों को निजता और स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। उन्हें जो हेट्रोसेक्सुअल जोड़े होते हैं, जैसे कि पुरुष और महिला, जै, उन जैसे ही इनको अपरा अधिकार जो है वो मिलने चाहिए। इसके अलावा उन्हें कम नश्वर, मतलब कि कम नश्वर के नहीं, ऐसा नहीं है कि वो इंसान नहीं है, ये मानव जो है वो पुरुष और महिला आपस में शादी करेंगे तो पुरुष और महिला ही जो है वो एक तरीके से पूर्ण है। अगर कोई पुरुष जो है वो अपने आप को महिला कंसिडर कर रहा है तो वो इंसान नहीं है, या फिर वो एक तरीके से व्यक्ति ही नहीं है, तो उस तरीके से उसको ट्रीट ना किया जाए।
ये सब चीज़ें हो गई। अब इसके बाद आते हैं विपक्ष में जो तर्क दिए जाते हैं। सबसे बड़ा तर्क जो है सामाजिक स्वीकृति यानी सोसाइटल एक्सेप्टेंस। अब आप हमारे समाज को जिस तरीके से देखते हैं, भारतीय समाज को, मैं कोई इसमें बुराई नहीं करूंगा, मैं कहूँगा जैसे आप समाज को देखते हैं, आप एकदम से उनके ऊपर थोपने बैठ जाएं कि आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करिए, दो पुरुष आपस में शादी करना चाहते हैं तो आप उसको चीज़ को एक्सेप्ट करिए। भाई वो कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आज तक उन्होंने वो चीज़ें देखी ही नहीं है। उनकी सोच को आप एक सेकंड में या कुछ दिनों में, कुछ रातों में कैसे चेंज कर सकते हैं? तो ये जिस तरीके से किया जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है और ऐसा नहीं भी करना चाहिए कि आप किसी के ऊपर एकदम से प्रेशर डालने बैठ जाएं कि उन्हें एक्सेप्ट करना ही चाहिए, वो उनकी खुद की सोच है। तो सबसे बड़ा जो इशू आता है हमारे सामने, सामाजिक स्वीकृति। एक समाज जहां पर आप देखते हैं कि जहां पर अगर आप इंटरकास्ट मैरिज कर रहे हैं तो उसको लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, या इंटर रिलीजन जो मैरिज कर रहे हैं उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। अब आप बात करें कि दो लड़के आपस में शादी कर लें या तो लड़कियां आपस में शादी कर लें, वो चीज़ें कैसे पॉसिबल हो सकती हैं? ये समाज जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा। ये बातें बोली जाती हैं विपक्ष में जो तर्क दिए गए हैं। क्योंकि देखिए समाज जो है किसी भी रिश्ते की स्वीकृति कभी भी जो भी कानून बना दिए गए, उन्हें निर्णय दे दिए, उनके ऊपर निर्भर नहीं करती है। समाज अलग सोच में चलता है। अब आप भले ही अपनी सोच में ये बोल सकते हैं या कह सकते हैं कि समाज तो पिछड़ी हुई सोच के, भाई आपके जो अपने तर्क हैं, आप अपने आप को बुद्धिमान मानते हैं इसलिए बोल रहे हैं, लेकिन समाज की अपनी एक सोच है, समाज उसके अकॉर्डिंग चलेगा, वहां पर आपके अकॉर्डिंग तो नहीं चलेगा ना वहाँ। फिर आते हैं हम दायरे को बढ़ाने संबंधी मुद्दे। देखिए आपने बोला, जैसे मैंने कहा ना कि सर्वोच्च न्यायालय ने बोला कि जो एक पुरुष और महिला की जो एक परिभाषा है वो काफ़ी ज़्यादा जटिल है। अब आप उसको बहुत ज़्यादा व्यापक रूप से परिभाषा प्रदान करेंगे तो वहाँ एक समस्या उत्पन्न हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, एक पुरुष जो है वो बायोलॉजिकली पुरुष है, उसमें विशेषताएं जो पुरुष वाली हैं, लेकिन पुरुष बोले कि भैया मैं तो एक महिला की रूप में पहचानने लगा हूँ कि मुझे अंदर से फीलिंग हो रही है कि मैं तो महिला हूँ, तो वहां पर जो अथॉरिटीज़ है उनके सामने ये समस्या आ जाएंगी कि उसको कानून के तहत पुरुष माना जाए या महिला माना जाए। भाई ये सबसे बड़ा मुद्दा हमारे सामने आता है। फिर दूसरा आता है कानूनी पेचीदगी। देखिए समलैंगिक विवाह के कानूनी मान्यता देने वाले कई कानूनी जो है अड़चने आ सकती हैं, जैसे कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, उनका एक तर्क है कि इसमें कानूनी दर्जा देने किशोर न्याय अधिनियम 2015 के खिलाफ होगा। अब ये क्या बोला, इसमें बोला गया एक सेक्शन आता है, इसके अंदर सेक्शन आता है फाइव उसका क्लोज दो ए, जिसमें बोला गया है कि एक जो पुरुष है वो एक बालिका को गोद पर नहीं ले सकता, उसके ऊपर रोक लगाई गई है। यानी कि अगर उसका पिता ही क्यों ना हो, एक लड़की, एक बच्ची है, उसको एक उसका पिता अगर अकेले में गोद में उठाना चाहता है तो वो भी नहीं उठा सकता। ये कानून है हमारे देश के अंदर। तो आप बोलेंगे कि दो पुरुष जो आपस में शादी कर ली, अब वो बच्चा गोद लेने की मांग करेंगे, मांग करेंगे तो वहां पर ये जो नियम बनाया गया है, ये जो नियम बनाया गया है, इसकी तो धज्जियां उड़ जाएंगी ना वहां पर। तो ये सब चीजें समस्या वहां पर हमारे सामने आती हैं। इसके अलावा जो विवाह जो है वो समवर्ती, तीन सूची हमारे देश के अंदर, हमारे संविधान के अंदर, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। समवर्ती सूची में केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी कानून बना सकता है। तो समवर्ती सूची के अंदर आता है विवाह, इस विवाह को इसमें डाला गया। देखिए, समलैंगिक विवाह के वैधीकरण के लिए बहुत सारे कानूनों में संशोधन किए जाने की आवश्यकता होगी। ये एक जो सबसे सामने मुद्दा बन के आ रहा है। तो उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Civil Union क्या है, साथ ही साथ Civil Union vs Marriage में क्या फ़र्क है, और हमारे देश में जो समलैंगिक विवाह को लेकर चीज़ें चल रही हैं उसमें भारत में क्या सिचुएशन चल रही है, तर्क जो दिए हैं कि कोई Same Sex Marriage को सपोर्ट कर रहा है तो उसके पक्ष में क्या तर्क है, उसके विपक्ष में क्या तर्क दिए गए, ये तमाम बातें मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को कवर कराई हैं। कवर कराई हैं तो मुझे कैसे समझा सकते हैं आप लोगों को समझ में आ गई। बेशक लाइक का जो बटन दिया है उसे क्लिक करें कि आप लोगों को समझ में आ गई है। कमेंट सेक्शन ओपन है, वहाँ पर आप बता सकते हैं, कोई भी डाउट है तो वहाँ पर आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और अपने डाउट कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.